सोशल मीडिया पर लाखों फॉलोअर्स नारी कलेक्शन नाम से कपड़े की दुकान। पति के साथ चल रहा था कानूनी विवाद और फिर दुकान के अंदर ही चली गोली। मामला राजस्थान के phalodi जिले में सरेआम एक हत्याकांड की वारदात ने सबको हिला दिया है। महिला की दुकान में उसी के पति ने गोली मारकर हत्या कर दी। वारदात से पहले पति दुकान पर पहुंचा था। इस दौरान पत्नी से उसकी बहस हो गई और बातचीत के दौरान कुछ ऐसा हुआ कि पति ने बंदूक निकाल और एक के बाद एक तीन गोली चला दी। मामला phalodi थाना क्षेत्र के नागौर रोड स्थित सिटी पॉइंट के पास रविवार दोपहर करीब बारह बजकर पंद्रह मिनट का है। गोलीबारी की खौफनाक वीडियो इंटरनेट मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि अनामिका का पति दुकान के अंदर घुसकर पहले अपनी पत्नी से बातचीत करने की कोशिश करता है, लेकिन अनामिका उसे दुकान से जाने को कहती है। इस बीच गुस्से में उसके पति ने अनामिका पर एक नहीं बल्कि तीन गोलियों की बौछार कर दी और वहां से फरार हो गया। पूरी घटना दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई और इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगा। महिला अपने पति से अलग रह रही थी। दो बच्चों की मां अनामिका का अपने पति से भरण पोषण को लेकर कानूनी विवाद भी चल रहा था। हत्या की वजह महीराम की सनक थी या फिर विवाद की, यह अभी जांच का विषय है। राजस्थान पुलिस इस मामले में जांच कर रही है। इस बीच अनामिका के इंस्टाग्राम फॉलोअर्स की संख्या बढ़ती जा रही है। अनामिका सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर थी और उसकी मौत के बाद भी कई हजार फॉलोअर्स अकाउंट पर बढ़ गए। अनामिका की इंस्टाग्राम पर अन्य बिश्नोई नाम से आईडी बनी हुई है। इस पर उसने एक हजार इक्यावन पोस्ट अपलोड की थी। रविवार तक एक लाख से अधिक फॉलोअर्स पहुंच गए। दरअसल अनामिका की मौत के बाद पूरे प्रदेश में इस मर्डर केस की चर्चा है। लोग जानना चाहते हैं कि आखिरकार अनामिका के साथ ऐसा क्यों हुआ था। इसके चलते ही वह पाँच साल से अलग रह रही थी। अनामिका पति से विवाद के कारण phalodi में किराए के मकान में रहती थी। उसके साथ उसके नौ और बारह साल के दो बेटे भी रहते थे। अनामिका ने पति और ससुराल वालों के खिलाफ दहेज प्रताड़ना का मामला भी दर्ज करवाया था, जो कोर्ट में विचाराधीन है। पुलिस की जांच में सामने आया है कि क्या अनामिका अपने पति के साथ नहीं रहना चाहती थी। उसका पति मेडिकल की दुकान चलाता था। पुलिस ने आशंका जताई है कि पति ने आपसी विवाद के चलते ही ये हत्या की है।